Hello everyone, tally prime के इस वीडियो प्रेजेंटेशन के माध्यम से हम जानेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वाउचर के बारे में जो कि है कॉन्ट्रा वाउचर। यहां पर मैं सबसे पहले एग्जांपल के थ्रू आपको बता दूं कि कॉन्ट्रा वाउचर का यूज क्यों करते हैं। सबसे पहले हम वाउचर्स में बढ़ते हैं, देन आफ्टर यहां पर देखेंगे फर्स्ट जो वाउचर आपका है F4, जिसका शॉर्टकट की है वो है कॉन्ट्रा। जब आप कॉन्ट्रा पर क्लिक करेंगे तो आपका कॉन्ट्रा वाउचर ओपन हो जाएगा। तो मेनली कोई भी बिजनेस होता है तो उसमें जरूरी होता है कि हमारा एक अकाउंट होता है जिसको हम मेंटेन करते हैं, अकाउंट यानी कि बैंक अकाउंट। तो जब भी हम अपने बैंक अकाउंट में पैसे डिपॉजिट करते हैं, अपने बैंक अकाउंट से पैसे विथड्रॉ करते हैं, या अपने एक बैंक से दूसरे बैंक में अपने पैसे ट्रांसफर करते हैं, तो उन सभी एंट्रीज को रिकॉर्ड करने के लिए हमारे पास tally prime में कॉन्ट्रा वाउचर अवेलेबल है। तो first deposit, second withdraw, third bank to bank transfer, इसके लिए आपको कॉन्ट्रा वाउचर का यूज करना है। तो मेनली यहां पर देखिए कि फर्स्ट थिंग कॉन्ट्रा वाउचर में हम लोग एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे कि सपोज मैंने अपने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अकाउंट में ओके कुछ पैसे डिपॉजिट करे, तो जिस डेट को मैंने डिपॉजिट करा वो डेट सेलेक्ट करेंगे F2 की मदद से। सपोज मैं फिफ्थ जैन को पैसे डिपॉजिट कर रहा हूं, तो यहां पर देखिए जहां पर पैसे आपके जा रहे हैं ना, जैसे आप अगर कैश विथड्रॉ कर रहे हैं तो कैश आपके पास आ रहा है, ओके, बट अगर आप बैंक से निकाल रहे हैं तो आपका बैंक से तो पैसे जा रहे हैं ना, तो जो जाता है ना उसको आपको क्रेडिट में रखना है और जो आपके पास आता है उसको आपको डेबिट में रखना है। तो मेनली कॉन्ट्रा में यहां पर क्रेडिट में हम रखेंगे। यहां पर जैसे हम पैसे डिपॉजिट कर रहे हैं तो कैश डिपॉजिट कर रहे हैं तो कैश हमारे पास से जा रहा है, बट कहां जा रहा है, बैंक में जा रहा है, तो जिसमें आपका जा रहा है वो आपका डेबिट होगा, ओके, एंड देन जिससे जा रहा है, जो जा रहा है वो आपका क्रेडिट होगा। तो मेरा कैश यहां से जा रहा है मुझसे, क्योंकि मैं कैश डिपॉजिट कर रहा हूं, तो कैश सेलेक्ट करा। देन आफ्टर कितना आप डिपॉजिट कर रहे हैं, सो, यहां पर मैं वन लाख रुपीस डिपॉजिट कर रहा हूं, वो मैंने अमाउंट डाला। देन आफ्टर एंटर प्रेस करेंगे। देन आफ्टर आप डिपॉजिट कहां कर रहे हैं, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में कर रहे हैं, तो इसकी एंट्री ऐसे होगी, State Bank of India account debit to sorry cash account debit to State Bank of India. So इस तरीके से आप यहां पर अपनी एंट्री मैनेज करेंगे। आप यहां पर डाल सकते हैं कि आपने जो डिनोमिनेशन यानी कि कौन-कौन से नोट कितने आपने डाले हैं वो भी आप यहां पर डाल सकते हैं, रिकॉर्ड कर सकते हैं, सो दैट कि आप इसको सेव करेंगे। देन आफ्टर ये आपकी जो एंट्री हो गई, ये हो गई कैश डिपॉजिट to bank. Okay, so ये आपका एंट्री हो गया कैश डिपॉजिट टू बैंक, इसको हम सेव कर लेते हैं। इसी प्रकार से जब हम अपने बैंक से पैसे निकालते हैं यानी कि विथड्रॉ करते हैं, मैं अपने बैंक से पैसे निकाल रहा हूं। अब यहां पर समझिए कि बैंक से पैसे निकाल रहा हूं तो बैंक से पैसे जा रहे हैं एंड देन हमारे पास कैश आ रहा है, तो जो जा रहा है उसको आपको क्रेडिट करना है, जिसमें आ रहा है वो आपको डेबिट करना है। तो यहां पर देखिए मेरा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जा रहा है, कितना अमाउंट आप विथड्रॉ कर रहे हैं, मैं फिफ्टी थाउजेंड रुपीज विथड्रॉ कर रहा हूं, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज डाला मैंने, एंटर प्रेस करेंगे, देन आफ्टर डेबिट में मैंने कैश लिया बिकॉज मैं कैश विथड्रॉ कर रहा हूं, तो यहां पर हमने कैश सेलेक्ट कर लिया एंड देन यहां पर हम नरेशन में डाल सकते हैं cash withdrawal from bank. Okay, so ये एंट्री हो गई कैश जब हम विथड्रॉ करते हैं अपने बैंक से उसकी। सो, ये भी हमने एंट्री सीख ली। थर्ड वन कि अपने एक बैंक से मैं अपने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से कुछ पैसे एक्सिस बैंक में ट्रांसफर करना चाहता हूं, इसकी एंट्री कैसे करेंगे? तो मेनली यहां पर भी वही रूल होगा, पैसे किससे जा रहा है, तो मेरा जा रहा है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से, state bank of India select करा, कितना अमाउंट जा रहा है, तो मैं सपोज ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज यहां से ट्रांसफर कर रहा हूं, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज मैंने डाला, देन आफ्टर यहां से एंटर प्रेस करेंगे, यहां पर डेबिट में अब पैसे जा रहा है तो पैसे आ कहां रहा है आपका, तो मेरा आ रहा है एक्सिस बैंक में, एक्सिस बैंक को मैंने डेबिट रखा एंड देन यहां पर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज डाल करके एंटर एंटर प्रेस करके और यहां पर मैं नरेशन डाल सकता हूं अमाउंट ट्रांसफर्ड। ओके, सो ये आपकी एंट्री हो गई जब आप एक अकाउंट से अपने दूसरे अकाउंट में पैसे ट्रांसफर करते हैं। आई होप ये वीडियो प्रेजेंटेशन आपके लिए काफी हेल्पफुल होगा अपने बैंक से रिलेटेड जो भी एंट्रीज है उसको मैनेज करने में। अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई भी इशू आती है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। मेनली यहाँ पर मैं एक चीज को फिर से रिपीट करूंगा कि यहाँ पर डेबिट एंड देन क्रेडिट के रूल से आपको घबराना नहीं है। मेनली आपको एग्जाम्पल इस तरीके से समझने हैं कि आ, मैं नोटपैड ओपन कर लेता हूं सो दैट कि मैं वहां पर इसको थोड़ा एक्सप्लेन कर दूं कि यहां पर आपको डेबिट में जहां पर पैसे आ रहे हैं ना, यानी कि अपने बिजनेस में पैसे कहीं ना कहीं आ रहे हैं, तो what comes in and then credit what goes out. Okay, so ये आपकी एंट्री रहेगी, इस तरीके से आपको एंट्री करनी है। व्हाट कम्स इन यानी कि कहां आ रहा है, ओके, एंड देन कहां से जा रहा है उसको आपको क्रेडिट करना है। ओके, यहां पर मैंने हिंदी में भी इसको एक्सप्लेन कर दिया। आई होप ये वीडियो प्रेजेंटेशन के माध्यम से आप समझ गए होंगे कि कॉन्ट्रा वाउचर का यूज हम किस प्रकार से करते हैं। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट आने वाले वीडियो प्रेजेंटेशंस के साथ।